एक जंगल में दो तोते रहते थे। दोनों ही सगे भाई थे। बड़े भाई का नाम रामू तोता था और छोटे भाई का नाम श्यामू तोता था। दोनों के पिताजी कुछ पहले ही मर गए थे और उनके पिताजी संपत्ति के तौर पर उनके लिए एक अमरूद का हरा भरा पेड़ छोड़ कर गए थे। एक दिन की बात है कि दोनों ही भाई अपने अमरूद के पेड़ के नीचे खड़े हुए थे और आपस में बात कर रहे थे। रामू तोता श्यामू तोते से कहता है कि देखो श्यामू तोते, यह पेड़ हमारे पिताजी की निशानी है और हम इसे कभी भी सूखने नहीं देंगे। तो श्यामू तोता कहता है कि हाँ भैया, ये हमारे पिताजी की निशानी है, हम इसे कभी भी सूखने नहीं देंगे और हम इसकी अच्छे से देखभाल करेंगे। अब रामू तोते की पहले ही शादी हो चुकी थी और उसकी पत्नी तोती बड़ी ही चालाक किस्म की थी। एक रात वह अपने पति रामू तोते से कहती है कि रामू जी, देखो तुम्हारे पिताजी का देहांत हुए बहुत साल हो गए, मैं तो कब से रास्ता देख रही थी कि तुम्हारे पिताजी कब देहांत कर जाए और हम इस अमरूद के पेड़ का हिस्सा बांटा कर ले। तो वह रामू तोता कहता है कि देखो तोती, जरा धीरे बोलो, अगर श्यामू तोते ने सुन लिया तो सब गड़बड़ हो जाएगी। फिर रामू तोता कहता है कि देखो तोती, मैं बड़ा बेटा हूँ और मैं जैसा चाहूँगा वैसा ही होगा, यह सारी संपत्ति मेरी है। अब श्यामू तोता बहुत ही भोला भाला था, वह अपने बड़े भाई की बातों में आ जाता था और बड़ा भाई जैसा कहता था उसकी हाँ में हाँ मिला लेता था। एक दिन की बात है कि श्यामू तोता एक पेड़ पर बैठा हुआ था और वहीं उसकी मित्र tuni Chidiya वहाँ पर आ जाती है और tuni Chidiya उस श्यामू तोते से कहती है कि श्यामू, तुम अपने बड़े भाई की चालाकियों को समझा करो, अपने भाई की उस पर ध्यान रखा करो। श्यामू तोता tuni Chidiya से कहता है कि देखो टूनी, रामू तोता मेरा बड़ा भाई है और वह मेरा बुरा भला नहीं सोचेगा, मेरा भाई जैसा भी है वह मेरा भाई है।
फिर एक दिन की बात है कि दोनों ही तोते अपने अमरूद के पेड़ के नीचे खड़े हुए थे और दोनों ही आपस में बात कर रहे थे। तो रामू तोता श्यामू तोते से कहता है कि देखो श्यामू, अब हमें इस अमरूद के पेड़ का बंटवारा कर लेना चाहिए। पिताजी तो है नहीं इस दुनिया में, बड़ा भाई होने के नाते मैं ही फैसला घर का करूँगा। तो वह श्यामू तोता कहता है कि भैया, जैसी आपकी मर्जी, मैं तैयार हूँ। फिर रामू तोता श्यामू तोते से कहता है कि देखो श्यामू, ये जो अमरूद का पेड़ है, इसमें हर साल जो फल लगेंगे वह फल मेरे हैं और जो अमरूद के नीचे का तना है वह तुम्हारा हिस्से में है और इसका साया है वह भी तुम्हारे हिस्से में है। तुम इस अमरूद के पेड़ के कभी भी फल मत खाना, वह तुम्हारे हिस्से में नहीं है। तो श्यामू तोता कहता है कि जी है भैया, मैं आज के बाद इस अमरूद के फल नहीं खाऊंगा और इस अमरूद के साए में नीचे बैठा करूँगा। अब दूसरे ही दिन श्यामू तोते को भूख लगती है, वह अमरूद के पेड़ पर जाता है और अमरूद खाने लग जाता है। अब उसका बड़ा भाई रामू तोता वहाँ पर आ जाता है और वह श्यामू तोते से कहता है कि श्यामू, तुम ये फल नहीं खा सकते, ये तुम्हारे हिस्से में नहीं है। तो श्यामू तोता कहता है कि भैया, मुझे बहुत ज़ोरों से भूख लगी, मैं ये फल नहीं खाऊंगा तो ये भोजन कैसे करूँगा। तो फिर वह रामू तोता कहता है कि तुम जंगल में जाया करो और मेहनत करा करो और जैसे सभी पक्षी दाना लाते हैं ऐसे तुम भी ला के खाया करो। अब एक दिन की बात है कि श्यामू तोता एक पेड़ के पर बैठा हुआ होता है और वहाँ पर उसकी दोस्त tuni Chidiya आ जाती है और tuni Chidiya श्यामू तोते से कहती है कि श्यामू, क्या बात है, आजकल मैं तुम्हें देख रही हूँ कि दूसरे पक्षियों की तरह तुम भी जंगल में दाना लेने जाते हो। तुम्हारे पिताजी तो हरा भरा अमरूद का पेड़ छोड़ के गए हैं, तुम्हें तो जंगल में जाने की ज़रूरत नहीं है, तुम उसी पेड़ के फल खा सकते हो।
फिर श्यामू तोता कहता है कि देखो टूनी, तुम मेरी सबसे प्यारी दोस्त हो। मैंने तुमसे एक बात छुपा कर रखी थी। हम दोनों भाइयों में बंटवारा हो गया है और ऊपर के जो फल मेरे भाई के हिस्से में हैं और नीचे का तना और छाया मेरे हिस्से में है और जब पेड़ बूढ़ा हो जाएगा तो उस पेड़ की लकड़ियाँ काट कर मैं अपना व्यापार शुरू कर दूँगा। तो tuni Chidiya कहती है कि श्यामू तोते, तुम कितने बुद्धू हो और तुम कितने भोले भाले हो, अपने भाई की बातों में आ गए हो, तुम्हारे भाई ने तुम्हें बेवकूफ़ बना दिया है। देखो, यह पेड़ कभी भी बूढ़ा नहीं होगा, तुम बूढ़े हो जाओगे, तुम्हारे बच्चे बूढ़े हो जाओगे, तुम्हारा व्यापार लकड़ी का कभी भी शुरू नहीं हो पाएगा और तुम्हारा भाई हर साल इस अमरूद के फल बेचकर बड़ा आदमी बन जाएगा। अब श्यामू तोते की बात कुछ समझ में आ जाती है। अब कुछ समय के बाद रामू तोता उस अमरूद के पेड़ से फल तोड़कर ज़मीन पर गिरा रहा था। वहीं पर श्यामू तोता आ जाता है और श्यामू तोता उन फलों को इकट्ठा करके एक जगह रख लेता है। फिर रामू तोता देखता है कि श्यामू तोता फल उठा रहा है। वह नीचे आता है और कहता है कि श्यामू तोते, यह तुम्हारा हिस्सा नहीं है, यह तो मेरा हिस्सा है, फिर तुम फल क्यों उठा रहे हो? तो श्यामू तोता कहता है कि देखो भैया, पेड़ के ऊपर का हिस्सा तुम्हारा है और नीचे का हिस्सा मेरा है, तो नीचे ज़मीन पर जो भी चीज़ होगी वह सारी मेरी होगी और यह फल मेरी ज़मीन के ऊपर है तो यह फल मेरे ही हुए। फिर वह रामू तोता गुस्से में वहाँ से चला जाता है। रामू तोता हर साल अपने फल बेचकर बहुत ही बड़ा आदमी हो जाता है और वो अच्छा सा बढ़िया मकान भी बना लेता है। अब एक दिन की बात है कि श्यामू तोता कालू कौवे को लेकर उस पेड़ को कटवाने के लिए आ जाता है और फिर वहाँ पर रामू तोता भी आ जाता है और रामू तोता पूछता है कि श्यामू तोते, तुम ये क्या कर रहे हो, पेड़ को क्यों कटवा रहे हो? तो वह श्यामू तोता कहता है कि भैया, यह पेड़ का जो नीचे का तना है वह मेरे हिस्से में आया है, अब मैं इसे कटवा के लकड़ी का व्यापार शुरू करना चाहता हूँ। तो रामू तोता कहता है कि अगर तुम पेड़ को काट दोगे तो इस पे फल नहीं आएंगे।
तो वह श्यामू तोता कहता है कि मैं नहीं जानता भैया, ये नीचे का तना मेरे हिस्से में है, मैं इसे काटूं चाहे कुछ भी करूं। अगर इस पेड़ को तुम नहीं काटना चाहते हो तो इस अमरूद के पेड़ पर जो फल लगेंगे उसके दोनों फलों में से आधा हिस्सा तुम्हारा होगा और आधा मेरा होगा। आप कुछ ही देर में वहाँ पर tuni Chidiya आ जाती है और tuni Chidiya कालू कौवे से कहती है कि तुम इस पेड़ को काट दो, रुक क्यों गए, ये श्यामू तोते का हिस्सा है, वह लकड़ियाँ काट कर इससे व्यापार शुरू करेगा, जल्दी से पेड़ को काट दो। फिर रामू तोता सब कुछ समझ जाता है और वह श्यामू तोते से माफ़ी मांगता है कि देखो श्यामू, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बड़ा धोखा किया, मैंने तुम्हारे साथ चालबाजी की, तुम्हारे सीधेपन का मैंने फ़ायदा उठाया, तुम इस पेड़ को मत काटो और यह पेड़ हम दोनों का है और मैंने इस पेड़ से जो भी साल इतने दिनों में कमाया है और मैंने अच्छा सा घर बनाया है, वो घर में भी तुम्हारा हिस्सा है, तुम उसी घर में रहना। फिर वह दोनों भाई रामू तोता और श्यामू तोता और रामू तोते की पत्नी अपने उस मकान में रहने लग जाते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी अगर कहानी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना।